उत्तर प्रदेश के चुनाव की, जिसकी कवरेज, जिसकी जमीनी हकीकत जानने के लिए हमने 40 दिन में 11,300 किलोमीटर की दूरी नापी और उत्तर प्रदेश का जनादेश स्पष्ट हो चुका है। नरेंद्र मोदी के पक्ष में जनादेश है। बीजेपी को ऐसी जीत मिली है जैसी आज तक किसी को नहीं मिली पिछले 30-40 सालों में। आखिरी बार शायद 60 के दशक में कभी ऐसा हुआ होगा कि कांग्रेस को इतनी बड़ी जीत मिली होगी। 70, 80, 90 और 2000 के दशक के बाद सहस्राब्दी में भी कभी किसी पार्टी को इतनी बड़ी जीत नहीं मिली। 300 का लक्ष्य लेकर चली थी बीजेपी, 300 के ऊपर 314 के आंकड़े पर पहुंची हुई है। लेकिन इस जीत के मायने क्या है, इन सब चीजों पर बहुत सारी बातें हो रही हैं। मैं बात करने जा रहा हूं उस इलाके की जहां पे बीजेपी ने क्लीन स्वीप किया है। अंग्रेजी का शब्द क्लीन स्वीप, विपक्षी को जीरो जीरो सीट दी है और वो इलाका इकलौता इलाका उत्तर प्रदेश का जहां पे सपा, बसपा, कांग्रेस, निर्दलीय या छोटे दलों का एक भी कैंडिडेट नहीं जीता और वो जगह है बुंदेलखंड, मेरा इलाका बुंदेलखंड, जहां के सात आठ जिलों की उन्नीस सीटें। पिछली बार क्या हुआ था साल 2012 में सपा के पक्ष में लहर थी, इसके बावजूद बुंदेलखंड में बसपा जीती थी। बसपा के सात विधायक चुने गए थे, समाजवादी पार्टी के छह विधायक चुने गए थे। तीसरे नंबर पर थी कांग्रेस जिसके चार विधायक चुने गए थे और चौथे नंबर पर थी भारतीय जनता पार्टी जिसके सिर्फ दो विधायक चुने गए थे। एक हमीरपुर की चरखारी सीट से उमा भारती जो बीजेपी की तरफ से बतौर सीएम कैंडिडेट प्रोजेक्ट की गई थी और दूसरे झांसी से रवि शर्मा। लेकिन इस बार क्या है, उन्नीस सीटें, उन्नीस की उन्नीस सौ सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत रही है। ये बहुत अद्भुत है। कभी भी बीजेपी ने यह नहीं सोचा होगा कि बुंदेलखंड जो बसपा की नर्सरी रही, उन्नीस सौ नवासी बसपा बिल्कुल नई पार्टी थी, तब भी यहां से चार छह आठ विधायकों को जिता के ले गई थी। चैन सुख भारती, अकबर अली और शिव, शिव का, शिव कुमार कुशवाहा उस दौर में चुनाव जीते थे यहां से। नसीमुद्दीन सिद्दीकी, गयाचरण दिनकर, मतलब बीएसपी के कई बड़े कद्दावर नेता इस रीजन से आते हैं। ये बीएसपी के लिए सबसे मजबूत जगह थी, लेकिन नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में बीजेपी की सोशल इंजीनियरिंग, जिसमें दलित, दलितों में जाटवों के खिलाफ ध्रुवीकरण, एंटी जाटव पोलराइजेशन, ओबीसीज में एंटी यादव पोलराइजेशन और पूरा सवर्ण लगभग एकमुश्त भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में गिरा है। आपको दिखाते हैं उन उन्नीस सीटों की कहानी, उन उन्नीस सीटों पे क्या रहा। जरा ये पहले तो नक्शा दिखा दीजिए अमित जी, वो नक्शा दिखाइए, उसके बाद शुरू करते हैं। सबसे पहले बुंदेलखंड का प्रवेश द्वार जिला जालौन, इसमें तीन सीटें हैं। पहली सीट जैसे ही आप कानपुर से पार करते हैं यमुना नदी, सीट आती है कालपी। कालपी से चुनाव जीते हैं भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर नरेंद्र सिंह जादौन। पहली बार चुनाव लड़े, दो बार बीजेपी के जिलाध्यक्ष रहे, एक बार नब्बे के दशक में और एक बार पिछली मरतबा अभी कुछ बरस पहले। साफ सुथरी छवि नरेंद्र सिंह जादौन की, उन्होंने हराया है कांग्रेस की उमाकांति सिंह को। दिलचस्प चीज क्या है, उमाकांति सिंह नेता नहीं है, कभी घर से नहीं निकली। नेता है उमाकांति सिंह के पति सुरेंद्र सिंह उर्फ सुरेंद्र सरसेला।
बाकी इलाकों में भी ये रवायत है, बुंदेलखंड में खास तौर पर है, नेता अपने गांव का नाम अपने नाम के साथ सरनेम के तौर पर यूज करते हैं। वैसे ही सुरेंद्र सरसेला, जिनके ऊपर हत्या के मामले में जिन्हें सजा सुनाई जा चुकी है और इसलिए उन्होंने अपनी पत्नी को आगे किया, वो जमानत पर बाहर है हाई कोर्ट से। उमाकांति सिंह पिछली बार बसपा के संजय भदौरिया को हराकर पांच छह हजार वोटों से चुनाव जीती थी कालपी की सीट से, लेकिन इस बार नरेंद्र सिंह जादौन अभी तक बत्तीस हजार वोटों से आगे चल रहे हैं और छोटे सिंह जो 2007 में बीएसपी के टिकट पर चुनाव जीते थे वो दूसरे नंबर पे हैं और उमाकांति सिंह कांग्रेस की, सपा के साथ गठबंधन के बाद ये सीट कांग्रेस के हिस्से में आई थी, सपा से यहां चुनाव नहीं लड़ा गया था। उमाकांति सिंह तीसरे नंबर पे हैं। ये वो सीट है जिस पर उन्नीस सौ नवासी में जनता दल चुनाव जीता, चौधरी शंकर सिंह। उन्नीस सौ इक्यानवे में बसपा श्री रामपाल, उन्नीस सौ तिरानवे बसपा श्री रामपाल, उन्नीस सौ छियानवे में बसपा श्री रामपाल। दो हज़ार दो में पहली बार ऐसा हुआ जब श्री रामपाल को बसपा निकाल दिया, उनकी जगह हरचरण पाल को टिकट दिया, तब जाकर यहां बीजेपी के अरुण मेहरोत्रा एक बार चुनाव जीते। दो हज़ार सात में छोटे सिंह जीते। छोटे सिंह कुशवाहा के बहुत करीबी माने जाते हैं बाबूलाल कुशवाहा के, और ये कहा जाता है कि बाबूलाल कुशवाहा ने मायावती के राज में जो संपत्ति बनाई उसका एक बड़ा हिस्सा छोटे सिंह को भी मिला। छोटे सिंह इस बार बीएसपी के टिकट पे थे, उमाकांति कांग्रेस पे। मतलब दो विधायक, एक पूर्व विधायक और एक विधायक किस्मत आजमा रहे थे, जिनको बड़े अंतर से हराया नरेंद्र सिंह जादौन ने। उरई की तीसरी सीट, उरई या जिला जालौन की तीस दूसरी सीट, जिसका नाम है माधोगढ़, एक और किला बसपा का, जहां पर बसपा उन्नीस सौ नवासी से चुनाव जीत रही है। सिर्फ एक बार यहां पर ऐसा हुआ था उन्नीस सौ छियानवे, एक बार उन्नीस सौ इक्यानवे में राम लहर में यहां से भाजपा के केशव सिंह सेंगर चुनाव जीते थे। तिरानवे में फिर बसपा जीती, छियानवे में यहां से भाजपा के संतराम सिंह सेंगर चुनाव जीते थे, उसके बाद लगातार तीन चुनाव हारे। इस बार यहां पर भाजपा के टिकट पर एक और पूर्व जिलाध्यक्ष मूलचंद निरंजन ने जीत हासिल की है। जीत हासिल करने की तरफ स्पष्ट रूप से बढ़ रहे हैं। मूलचंद निरंजन को मिल चुके हैं इकतालीस हजार से ज्यादा वोट। दूसरे नंबर पे हैं बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर गिरीश अवस्थी, जिनके परिवार के लोग कम्युनिस्ट पार्टी से जुड़े रहे। ये जुड़ाव ऐसा था कि जब गिरीश अवस्थी ने अपना कॉलेज खोला तो उसका नाम भगत सिंह कॉलेज रखा। बात बात तक इनके परिवारीजनों के यहाँ लेफ्ट पार्टीज की मीटिंग होती रही। गिरीश अवस्थी को टिकट मिला था, इनके मैरिज हॉल भी चलते हैं। विनोद चतुर्वेदी, एक और पूर्व विधायक जो उरई से विधायक रहे कांग्रेस के टिकट पर, ये शायद उन जिलों में से होगा जिसमें गठबंधन में सीटें कांग्रेस को ज्यादा मिली। तीन जिले में तीन सीटें हैं, माधोगढ़ और कालपी कांग्रेस के हिस्से आई, जबकि उरई सपा के हिस्से आई थी। इस सीट पर भी बीजेपी के मूलचंद रंजन बहुत बड़े अंतर से आगे चल रहे हैं, उनका विधायक बनना तय है। तीसरी सीट है उरई की सुरक्षित सीट, जहां पर मैंने आपको पहले भी बोला था कि ये मेरी गृह सीट है, मेरी होम कॉन्स्टिट्यूएंसी है।
बीजेपी के टिकट पर गौरी शंकर वर्मा पचास हजार से ज्यादा वोटों से आगे चल रहे हैं। बुंदेलखंड की सबसे बड़ी जीतों में से एक ये हो सकती है। गौरी शंकर वर्मा इससे पहले तीन बार चुनाव हार चुके हैं, दो बार कोंच की सुरक्षित सीट से 2012 के परिसीमन के बाद कोंच की सीट खत्म कर दी गई, उरई की सीट पर आए। पिछली मर्तबा भी चुनाव हारे थे समाजवादी पार्टी के दयाशंकर वर्मा से। दयाशंकर वर्मा के साथ इस बार बहुत बुरा हुआ। बुरा यह हुआ कि दयाशंकर वर्मा को सपा ने टिकट दिया, टिकट काटा, फिर टिकट दिया और उन्होंने नॉमिनेशन कर दिया। नॉमिनेशन के आखिरी दिन फिर टिकट काट दिया और महेंद्र कठेरिया को टिकट दिया। दूसरे नंबर पर महेंद्र कठेरिया रहे हैं, महेंद्र सिंह दूसरे नंबर पे हैं, लगभग पचास हजार वोटों से पीछे हैं। और विजय चौधरी बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर तीसरे नंबर पे हैं। विजय चौधरी जो उरई की नगर पालिका के अध्यक्ष रहे हैं और इस वक्त इनकी मां उरई की नगर पालिका के अध्यक्ष हैं। विजय चौधरी का भी दिलचस्प इतिहास है। विजय चौधरी के परबाबा सांसद रहे, विजय चौधरी के बाबा सांसद रहे। विजय चौधरी के परिवार के पास उरई की सांसदी उन्नीस सौ नवासी तक लगातार रही, एक सतहत्तर का छोड़ के चौधरी लोटन राम, चौधरी लच्छी राम, चौधरी राम सेवक भाटिया। नवासी में ऐसा हुआ कि पहली बार हारे और उसके बाद विजय चौधरी की पीढ़ी में ये लाए। एक और दिलचस्प चीज, विजय चौधरी बसपा टिकट पे चुनाव लड़ रहे थे। विजय चौधरी के चाचा श्याम सुंदर चौधरी जिले के कांग्रेस के जिलाध्यक्ष हैं, यानी वो दूसरे पाले में खड़े थे। ये उरई की कहानी है जहां पहली बार बीजेपी ने सारी सीटें जीती। उन्नीस सौ इक्यानवे की राम लहर में बीजेपी ने तीन सीटें जीती थी, उन्नीस सौ छियानवे में भी बीजेपी ने तीन सीटें जीती थी। कालपी हारे थे दोनों बार, इस बार कालपी, माधोगढ़, उरई तीनों जीते हैं। अगला जिला, जिले का नाम हमीरपुर है, नक्शा दिखाइए। ये उरई जालौन है। यहां से एक रास्ता झांसी की तरफ जाता है जिस पर हम बाद में जाएंगे, एक रास्ता हमीरपुर जाता है। हमीरपुर की सीट जहां पर चुनाव लड़ रहे थे अशोक चंदेल। अशोक चंदेल बाहुबली वाले छवि वाले नेता, बसपा से एक बार सांसद रहे हैं। उनके ऊपर एक प्रतिष्ठित ब्राह्मण शुक्ला परिवार है, उसके कई परिवार सदस्यों की हत्या का इल्जाम है। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से बरी कर दिया गया, लेकिन हाई कोर्ट पर मामला चल रहा है। दिन दहाड़े हत्या हुई थी, 307 और 302 के मुकदमे थे। इसलिए जब अशोक चंदेल को टिकट मिला तो इलाके के कुछ प्रतिष्ठित ब्राह्मणों ने यह तय किया कि वो इनके विरोध में बहुजन समाज पार्टी के संजीव दीक्षित के पक्ष में कैंप करेंगे। लेकिन अशोक चंदेल को पिछड़ों का जबरदस्त समर्थन मिला, ठाकुर वोट एक तरफा मिला और निषाद वोट जो वहां पर काफी है। और ध्यान रखिए, हमीरपुर ही वो सीट है जहां से साध्वी निरंजन ज्योति, यूपी में बीजेपी की सबसे बड़ी निषाद नेता, उनका करियर शुरू हुआ था। साथ में वो यहाँ से चुनाव हारी, बारह में यहीं से चुनाव जीती और फिर चौदह में फतेहपुर चुनाव लड़ने गई। क्या है फिलहाल वहां की टैली? अशोक चंदेल को एक लाख दस हजार वोट मिल चुका है और डॉक्टर मनोज प्रजापति सपा के दूसरे नंबर पे हैं, संजीव दीक्षित तीसरे नंबर पे हैं। और वोटों का जो फासला है वो अड़तीस दस अड़तालीस अड़तालीस हजार का बड़ा फर्क है अशोक चंदेल का और उनके अगले प्रतिद्वंदी के बीच। हमीरपुर की अगली सीट है जिसका नाम है चरखारी। यही वो सीट है जहां से उमा भारती चुनाव लड़के यूपी में पहली बार इकलौती बार विधायक बनी थी साल 2012 में। 14 में वो झांसी की सीट पर लोकसभा चुनाव लड़ने लड़ चली गई। उसके बाद इस सीट पर उपचुनाव हुए जिसमें उमा भारती से जो हारे थे कप्तान सिंह राजपूत सपा के, वो चुनाव जीते। फिर कप्तान सिंह राजपूत को हत्या के मामले में सजा हो गई। उसके बाद उनकी पत्नी उर्मिला देवी चुनाव लड़ी और उन्होंने अपने ही गांव के एक प्रतिद्वंदी और हमीरपुर के लोकसभा सांसद गंगाचरण राजपूत के छोटे बेटे अखिल राजपूत को उपचुनाव में हराया। लेकिन इस चुनाव में गंगाचरण राजपूत के बड़े बेटे अखिल के बड़े भाई ब्रजभूषण उर्फ गुड्डू राजपूत बड़े अंतर से चुनाव जीतते नजर आ रहे हैं। उनके और उनके प्रतिद्वंदी उर्मिला देवी, जो कि रिश्ते में उनकी गांव के रिश्ते में दादी लगती हैं, दोनों के बीच अड़तालीस हजार वोटों का फर्क है। तीसरी सीट है यहाँ की आ, महोबा राठ राठ सीट दिखा ये दरअसल हमीरपुर महोबा इस कदर जुड़े हुए हैं आपस में कि अभी कुछ ही वर्षों पहले अलग जिला बना है। राठ की सीट सुरक्षित सीट है। यहां से भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर मनीषा अनुरागी एक लाख सैंतालीस हजार वोट पाकर एक लाख पांच हजार वोटों के बड़े अंतर से चुनाव जीतती नजर आ रही है। एक लाख के ऊपर से प्रदेश में अगर चार पांच विधायक जीत रहे होंगे तो उसमें से एक मनीषा अनुरागी होंगे होंगी मनीषा अनुरागी। और ये इसलिए अहम है क्योंकि साहिबाबाद की सीट अर्बन सीट है, डेंस है। अर्बन सीट पे बीजेपी को हमेशा से समर्थन रहा है। राठ की सीट भुच्च देहाती सीट है, दूर दूर तक फैले गांव के, लेकिन ये बहुत बड़ा फासला है अमित जी। राठ के बाद अगली सीट महोबा, जहां से बीजेपी के टिकट पर राकेश गोस्वामी छप्पन और चार साठ और साठ और अट्ठाईस अट्ठाईस चार बत्तीस हजार वोटों के फर्क से आगे हैं। दूसरे नंबर पर सिद्ध गोपाल साहू हैं जो सिटिंग है, या अरिमर्दन सिंह, इनमें से कोई एक सिटिंग था कांग्रेस टिकट पर और शायद बसपा में चले गए। सिद्ध गोपाल साहू भी एक बार विधायक रह चुके हैं। बड़ा अंतर है राकेश गोस्वामी। और ये बुंदेलखंड में ब्राह्मणों को दो ही तीन टिकट दिए गए, कई नाराजगी भी रही लोगों की, सवर्णों की नाराजगी रही, लेकिन उनको ओबीसी का फैक्टर दुरुस्त करना था। राकेश गोस्वामी उनमें से एक थे। राकेश गोस्वामी के बाद अगली सीट,
अगली किधर जाना?
अगला हमीरपुर हो गया। हमीरपुर की हमने आपको राठ सीट बताई जहां से मनीष मनीष अनुरागी, हमने आपको हमीरपुर सीट बताई जहां से अशोक चंदेल, हमने आपको चरखारी सीट बताई जहां से ब्रजभूषण और गुड्डू राजपूत, हमने आपको महोबा सीट बताई जहां से राकेश गोस्वामी। और इसके बाद अब रुख करते हैं झांसी का। झांसी की गरौठा सीट जहां से सिटिंग विधायक थे दीप नारायण यादव उर्फ दीपक दद्दा। दीपक दद्दा की दिलचस्प कहानी, समाजवादी पार्टी के टिकट पर राजनीति करते हैं, मध्य प्रदेश से एक बार ये विधायक रहे हैं, बिल्कुल सटा हुआ जो टीकमगढ़ जिला है झांसी से, वहां की एक सीट से। इनकी पत्नी भी एक बार विधायक नहीं, मतलब सपा का जो एमपी में खाता खुलता था वो इन्हीं की सीट से खुलता था। पिछली मर्तबा 2012 में ये गरौठा से जीते, इनको एक दूसरे यादव नेता लगातार काटते रहे, चंद्रपाल यादव, जिनका बेटा बबीना से पीछे चल रहा है। अभी उनकी भी कहानी सुनाएँगे। दीप नारायण यादव का कई बार नाम आया कि सर कैबिनेट मंत्री बन सकते हैं, नहीं बने। गौर करिएगा 2012 की अखिलेश यादव सरकार में बुंदेलखंड से छह विधायक होने के बावजूद, उपचुनाव का जोड़ दें तो सात विधायक होने के बावजूद अखिलेश यादव ने एक भी लाल बत्ती नहीं दी। इसको लेकर लोगों में बहुत नाराज़गी भी थी। अगली सीट आ, पहले यही दीप नारायण वाली सीट यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर जवाहरलाल राजपूत तिरानवे हज़ार वोट पा चुके हैं और दीप नारायण यादव उर्फ़ दीपक दद्दा सतहत्तर हज़ार वोट यानी कि सोलह हज़ार वोटों के फासले से पीछे अभी हो सकता है और अपडेट हो। अगली सीट है बबीना जहाँ से चुनाव लड़ रहे थे चंद्रपाल यादव के बेटे उनका अच्छा झांसी झांसी पे तो सिटिंग मतलब जो बीजेपी दो सीटें जीती थी उपचुनाव में फिर हार गई तो एक झांसी की सीट ऐसी थी जिसपे बीजेपी बारह में चुनाव जीती थी रवि शर्मा, रवि महाराज भी बोलते हैं उनको वहाँ पे। और ये अड़तीस दस अड़तालीस दस, ये तो बासठ में पचास जोड़ दो हैं तो एक सौ बारह हो गया और फिर पाँच जोड़ दो। पचपन हज़ार वोटों के बड़े अंतर से ये बीएसपी के सीताराम कुशवाहा से आगे चल रहे हैं। कांग्रेस के राहुल राय यहाँ पे तीसरे नंबर पे एक को बासठ, एक को इक्यावन और इनको एक लाख सत्रह हज़ार वोट मिले हैं रवि शर्मा को। रवि शर्मा की सीट पे ही पहले रवि शुक्ला चुनाव लड़ते थे और जीतते थे। वंदे मातरम को लेकर स्कूलों में एक विवाद हुआ था, बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री तब उन्हें इस्तीफा देना पड़ा था। इसके बाद अगली सीट है मौरानीपुर, सुरक्षित सीट है जहाँ से भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर बिहारी लाल आर्या अट्ठानवे हज़ार वोट पाके आगे चल रहे हैं। दूसरे नंबर पे हैं सपा की डॉक्टर रश्मि आर्या, जो उनसे लगभग सत्रह हज़ार वोटों से पीछे हैं। मौरानीपुर के बाद अगली सीट दिखाइए। नहीं नहीं, अभी बुंदेलखंड की सीटें बची हैं, ललितपुर की सीट दिखाइए। ललितपुर से भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर राम रतन कुशवाहा, जिस कुशवाहा बिरादरी के वोटों की बार बार बात हो रही है, केशव प्रसाद मौर्य, स्वामी प्रसाद मौर्य के संदर्भ में एक लाख छप्पन हज़ार वोट पाए उन्होंने और उनकी प्रतिद्वंदी सपा की ज्योति सिंह अट्ठासी हज़ार वोट पा चुकी यानी कि छप्पन दस छाछठ और दो अड़सठ अड़सठ हज़ार वोटों का बड़ा अंतर है ललितपुर में। मेहरौनी सीट नहीं दिखाई अभी आपने, मेहरौनी भी दिखाई है। मेहरौनी सीट पर भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर मनोहर लाल आगे चल रहे हैं, एक लाख पच्चीस हज़ार वोट पाके और फेरन लाल बीएसपी के टिकट पर दूसरे नंबर पर ब्रजलाल खाबरी जो तीसरे दिख रहे हैं, ये उरई से सांसद भी रहे हैं और जिस कॉलेज में पढ़ा था वहाँ के छात्र संघ अध्यक्ष भी रहे हैं, पता नहीं इनको वहाँ चुनाव लड़ने क्यों भेज दिया गया थे तो उरई से टिकट मांग रहे थे। तो इसीलिए टिकट चक्कर में ये बसपा छोड़ कांग्रेस में चले गए थे। बसपा से लोकसभा सांसद भी रहे, राज्यसभा सांसद भी। मनोहर लाल यहाँ पर पचहत्तर और तीन, अठहत्तर हज़ार वोटों से आगे चल रहे हैं। ये झांसी और ललितपुर जिला हो गया। अब बचा बांदा और चित्रकूट, वहाँ पर भी आ जाइए। बांदा की सीट पर सिटिंग विधायक थे विवेक सिंह। आप बबीना दिखा रहे हैं, बबीना छूट गई, ठीक है ठीक है ठीक है, बबीना। बबीना पे राजीव सिंह परीक्षा, जैसे मैंने कहा कि बुंदेलखंड में गाँव के नाम साथ में जोड़ने की आदत है, परीक्षा एक जगह है, वहाँ पे थर्मल प्लांट भी है। बीजेपी के राजीव परीक्षा यहाँ पर छियानवे हज़ार वोट पाके सपा के यशपाल सिंह यादव से लगभग सत्तानवे और छब्बीस, दस और आठ, सत्रह हज़ार वोटों से आगे चल रहे हैं। चंद्रपाल यादव के लिए बड़ा झटका होगा, राज्यसभा के सांसद हैं चंद्रपाल यादव, पहली बार बेटे को चुनाव लड़वा रहे थे। ये झांसी और ललितपुर ज़िले का हाल था, हमने उरई बता दिया, हमीरपुर महोबा बता दिया, झांसी ललितपुर, बचे बांदा और चित्रकूट।
गरौठा तो
गरौठा हो गया था पहले ही दीपनारायण, मौरानीपुर भी हो गया है, बांदा बांदा और हाँ नरैनी सीट भी है, ठीक है।
मऊरानी।
नरैनी सीट सुरक्षित सीट, यहाँ से गयाचरण दिनकर बीएसपी के विधायक थे और स्वामी प्रसाद मौर्य के बीएसपी छोड़ने के बाद गयाचरण दिनकर को ही बसपा के विधानमंडल दल का नेता बनाया गया था। कई बार विधायक रहे गयाचरण दिनकर, लेकिन आप देखिए बुरी तरह चुनाव हारे हैं। लगभग चालीस हजार वोटों से, उनतालीस हजार वोटों से भाजपा के राजकरण कबीर से चुनाव हारे हैं गयाचरण दिनकर नरैनी सीट से। और दिखाइए चित्रकूट, वो सीट जहाँ पर कुख्यात दुर्दांत डकैत ददुआ का बेटा वीर पटेल चुनाव लड़ता था और जीतता था वीर सिंह सपा के टिकट पर। इस बार वीर सिंह सत्ताईस हजार वोटों से चुनाव हार रहे हैं। चंदन प्रसाद उपाध्याय हैं भारतीय जनता पार्टी के, उनसे। बांदा की सीट जहाँ पर कांग्रेस के विवेक सिंह सिटिंग विधायक थे, पहले भी कई बार विधायक रह चुके हैं, इनकी भी शुरुआत नगरपालिका अध्यक्षी से हुई। विवेक सिंह इस बार तीसरे नंबर पर चले गए, दूसरे नंबर पर बसपा के मधुसूदन कुशवाहा हैं और पहले नंबर पर हैं प्रकाश द्विवेदी, जो लगभग तीस हजार वोटों से, उनतीस हजार वोटों से चुनाव जीत रहे हैं। बबेरू की सीट पर भी बीजेपी के टिकट पर चंद्रपाल कुशवाहा चुनाव जीत रहे हैं। किरण यादव यहाँ पर बसपा की दूसरे नंबर पे हैं और बिशंबर सिंह सपा के तीसरे नंबर पे। यहाँ पर भी जीत का जो अंतर है वो बाईस हजार वोटों का, मतलब कहीं पर भी करीबी मुकाबला भी नहीं।
करीबी मुकाबला कहीं पर नहीं है और जा कई जगह तो एक एक लाख से ऊपर वोट पा रहे हैं और पचास पचास हज़ार तक का अंतर दिख रहा है पहले और दूसरे में।
कोई सीट छूटी अभी तक, वो नोटपैड खोलिए अभी दिख जाएगा। आ, नरैनी, चित्रकूट, बांदा, बबेरू, मानिकपुर, तिंदवारी, तिंदवारी की सीट रह गई है।
मानिकपुर हो गया।
हाँ मानिक, मानिकपुर एक मिनट पीछे आइए, मानिकपुर आइए। मानिकपुर में आर के सिंह पटेल बसपा कभी एक बड़े नेता रहे, सपा में भी शायद कुछ वक्त के लिए रहे, बीजेपी में इनको लेके आया गया था। आर के सिंह पटेल चौरासी हजार वोट पाकर संपत पाल से, संपत पाल वो नेता हैं जिन्होंने गुलाबी गैंग बनाया, जिसके नाम पे वो जो आपने गुलाबी गैंग फिल्म देखी थी ना, वो कमांडर संपत पाल के ही आ, जो मिशन था, जो आंदोलन था, उस पर आधारित थी। संपत पाल को आपने बिग बॉस में भी देखा, देखा था, जो गुलाबी साड़ी गैंग था, उन संपत पाल को कांग्रेस ने टिकट दिया, वो चौवालीस हजार वोटों से चुनाव हार रही हैं। बसपा के चंद्रभान पटेल तीसरे नंबर पे और यहाँ से आर के सिंह पटेल चुनाव जीत रहे हैं। मानिकपुर हो गया, एक सीट बची है तिंदवारी। तिंदवारी से भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर ब्रजेश कुमार प्रजापति लगभग तीस हज़ार वोटों के अंतर से चुनाव जीत रहे हैं। बसपा के जगदीश प्रजापति यहाँ दूसरे नंबर पे हैं और जो सिटिंग विधायक हैं कांग्रेस के दलजीत सिंह, जो पिछली बार दस पंद्रह हज़ार वोटों के अंतर से चुनाव जीते थे, गठबंधन के पास सीट आई, वो तीसरे नंबर पे हैं। उन्नीस सीटें बुंदेलखंड की। कोई बड़ा नेता, कोई बड़ा नाम चुनाव नहीं लड़ रहा। कुछ रैलियाँ की नरेंद्र मोदी ने, उरई में की, उसके कुछ महीने पहले महोबा में की थी टिकट वितरण के पहले, और एक रैली काफ़ी पहले झांसी में की थी। 19 की 19 सीटों पर बीजेपी ने सुपड़ा साफ़ कर दिया है। सपा बसपा को ऐसा झटका दिया है जिससे पता नहीं वो कितने वर्षों में उबर पाएँगे। मेरे लिए ये बहुत ही दिलचस्प है। मैं खुद उस इलाके का रहने वाला हूँ, उस इलाके की लगभग हर सीट के समीकरण समझता हूँ, जानता हूँ, और ऐसी सफलता की उम्मीद बीजेपी ने कभी भी नहीं की होगी। ये थी बुंदेलखंड की सियासत, जिसकी हर सीट का हाल हमने आपको सुनाया। The Lallantop dot com, Uttar Pradesh चुनाव के सिर्फ़ आंकड़े नहीं, किस्से, बातें, नेताओं की बातें, पिछली बार क्या था और इस बार क्या रहा, लगातार आप तक लेकर आ रहे हैं। बने रहिए मेरे साथ। गला बैठ रहा है फिर भी बने रहिए मेरे साथ, क्योंकि ये बात लगातार जारी रहेगी। आज उत्सव का दिन है, कैमरे पर मेरे पीछे हैं रजत अमितेश, और उत्सव का दिन इसलिए है क्योंकि लोकतंत्र का ये सबसे बड़ा उत्सव होता है कि आप लगातार कैंपेनिंग में हैं, जा रहे हैं, और फिर जब नतीजे आते हैं, कहीं आपके प्रेडिक्शन सही होते हैं, कहीं गलत होते हैं, कहीं कोई जीतता है, पर एक news रूम में एक कोलाहल का माहौल होता है और इसलिए ये उत्सव है। एक टैली दिखाते हैं आपको, लगभग स्थिति क्लियर हो चुकी है, एक आध सीट अब ऊपर नीचे हो सकती है। उत्तर प्रदेश में 403 सीटें, बीजेपी गठबंधन सवा तीन, तीन सौ पंद्रह पर पहुँच गया है। अखिलेश यादव चौसठ, जिसमें से सत्तावन सीटें हैं समाजवादी पार्टी के पास, और कांग्रेस सपा से गठजोड़ करने के बावजूद दहाई का आंकड़ा नहीं छू पाई है। कांग्रेस के सात विधायक, मेरी बड़ी उत्सुकता है ये जानने में कि कांग्रेस के ये सात विधायक कौन हैं। दो के नाम तो मुझे पता है, एक प्रमोद तिवारी की बेटी आराधना मिश्रा, जो प्रतापगढ़ की रामपुर खास सीट से चुनाव जीतने की स्थिति में है, बिल्कुल स्पष्ट लीड के साथ हैं। दूसरी बगल के रायबरेली के सदर से अखिलेश सिंह की बेटी अदिति सिंह, एक सहारनपुर से भी कोई बता रहे थे। कांग्रेस के इन सात कैंडिडेट्स का प्रोफ़ाइल लेकर आपके बीच जल्द लौटेंगे। बने रहिए लगातार हमारे साथ। मेरा नाम सौरभ द्विवेदी, कैमरे के पीछे अमितेश। शुक्रिया।